कि यहाँ पे क्या है, R is the set of the real numbers what to do Cartesian product R cross and R cross R cross, यानी कि यहाँ पे जो आर क्रॉस आर है वो तो क्या प्रेजेंट कर रहा है और आर क्रॉस आर क्या प्रेजेंट कर रहा है वो हमें बताना है, ठीक है। यहाँ पे तो यहाँ से देखिएगा कि आर क्रॉस आर क्या है भाई, ठीक है। तो यहाँ से देखिएगा कि सॉल्यूशन में क्या है कि आर क्रॉस आर क्या है आपका भाई, आर क्रॉस क्या होगा कि हमने जो टेंथ क्लास में जो पढ़ के आए थे, जो ग्राफ्स वगैरह बनाए थे, वो अपना आर क्रॉस आर ही था, ठीक है ना, उसी को बोलते हैं आर क्रॉस आर। देखते हैं अब क्या है, तो ये देखिएगा कि आर क्रॉस आर रिप्रेजेंट दी, अब आर क्रॉस आर तो यही होगा भाई, क्या होगा कि यहाँ से एक्स वाई आएगा जो कि क्या आएगा, such that x belonging to R आएगा एंड वाई बिलोंगिंग टू भी क्या आएगा, आर आएगा, ठीक है। विच क्या करता है, which represent, represent the, represent the coordinates, coordinate of points in two dimensional, dimensional space, ठीक है। जो अपने पास जो ये होता था ना, ये एक्स वाई प्लेन, इसको हम टू डायमेंशनल स्पेस भी बोल सकते हैं, समझ में आ गई ये बात है। अब इसी में, इसी में देखिएगा, अब जो आर क्रॉस आर है वो देखिएगा कि क्या रिप्रेजेंट करता है भाई, आर क्रॉस आर क्या करता है, represents the R cross R equal क्या होता है, एक्स वाई जेड होता है, और यहाँ से such that x belonging to R होगा, y belonging to R होगा and z belonging to R होगा, ठीक है। तो यहाँ से विच और जो कि रिप्रेजेंट क्या करता है, which represents, represent the coordinate of points in three dimensional space, space, ठीक है, थ्री डायमेंशनल स्पेस को डिनोट करता है। ये इसका रिप्रेजेंटेशन है और कुछ भी नहीं।